नमस्कार, मेरा नाम है खुशबू और आप देख रहे हैं SM news channel. आप सभी का SM news में स्वागत है। आज हमारे इस चैनल पे मौजूद है फौजी जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राम मेहर मलिक जी। राम मेहर मलिक जी, आपका हमारे इस चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद खुशबू।
अभी हाल ही में हरियाणा में amit shah का एक विवादित बयान हुआ है, जिसमें उन्होंने कहा है कि परंपरा, जातिवाद परंपरा को उन्होंने तोड़ा है। कौन सी परंपरा है जिनको उन्होंने तोड़ा है?
खुशबू, एक्चुअली ये जो सरकार है और ख़ास करके इस सरकार के जो अध्यक्ष और इनके मुखिया, सरकार के जो मुखिया हैं, ये दोनों ही जब से आए हैं तब से झूठ की राजनीति करते आए हैं, झूठ ही बोलते आए हैं, दुनिया को गुमराह करते आए हैं, जनता को पूरे को गुमराह करते हैं। इन्होंने, इनका इशारा जो था वो मैं आपको बताता हूँ। इनका इशारा जाटों की तरफ था। इन्होंने ये कहा है कि हरियाणा के अंदर हमेशा से जाट मुख्यमंत्री बनता आया था, हमने उस परंपरा को तोड़ा है। तो ये इशारा ये कर रहे थे कि हमने जाटों को आगे नहीं आने दिया, जाटों को पीछे धकेल दिया और हमने दूसरी जाति का मुख्यमंत्री बना दिया। और जब ये बयान दिया तो मुझे दुख हो रहा है कि तालियां बजाने वाले सबसे ज़्यादा जाट ही थे। तो खुशबू देखिए, मैं कोई जाति की राजनीति नहीं कर रहा हूँ। फौजी जनता पार्टी पूरे देश की है, पूरे धर्मों की है, सारी जातियों की है, क्योंकि सैनिक किसी एक विशेष वर्ग का नहीं होता है, ना सैनिक किसी एक जाति का होता है, ना सैनिक किसी एक धर्म का होता है। सैनिक का धर्म है मानव, सैनिक की जो जाति है वो मानवता है और सैनिक का धर्म है इंसानियत। ये दो ही चीज़ें हैं। लेकिन ये लोग जो इशारा कर रहे हैं, मैं उसके ऊपर ये जवाब देना चाहूँगा, हर जाति और हर वर्ग के लिए फौजी जनता पार्टी उनके साथ खड़ी है और हर वर्ग को, हर धर्म को हम मजबूत करेंगे, क्योंकि सभी धर्म बराबर हैं, कोई धर्म अलग नहीं है, अपनी अपनी जाति। देखिए, भगवान ने जन्म दे दिया, जिस धर्म में दे दिया, जिस जाति में दे दिया, उसमें किसी व्यक्ति का क्या कसूर है? तो जहाँ भी जन्म दिया है वो परमात्मा ने जो दिया है वो हमें वही मंजूर करके और उसी तरीके से आगे बढ़ना है। तो इनका इशारा जाटों की तरफ था और जाटों को ये समझना होगा कि इस तरीके से आप किसी को मौका ना दें। उनके ताली पीटने का मतलब तो ये हो गया कि उनको होश ही नहीं है कि वो क्या कह रहे हैं, उन्हीं के खिलाफ बोल रहे हैं और वो ताली पीट रहे हैं। तो इनको इनको बर्बाद करने के लिए ये सब सियासत चलाई जा रही है। जिस तरीके से ये बहुजन समाज को, बहुजन समाज का मैं यहाँ बताना चाहूँगा, धन्यवाद करना चाहूँगा बाबा साहब का कि बाबा साहब ने अगर इस वर्ग के बारे में नहीं संविधान में लिखा होता तो ये लोग तो मेरे ख्याल से किसी को जीवित नहीं छोड़ते, इनकी इतनी बुरी हालत कर देते। बाबा साहब के मेरे पास शब्द नहीं है उनका धन्यवाद करूं कि उन्होंने पूरे जातियों और पूरे धर्मों का उन्होंने सबका उसमें उल्लेख किया है। और कांशीराम जी एक बहुत हस्ती बाद में, आज़ादी के बाद और बाबा साहब के बाद बहुजन समाज के बारे में अगर किसी ने सोचा है तो वो कांशीराम जी थे। उन्होंने बहुजन समाज को संगठित किया है।
बहुत अच्छी तरह मजबूती से उनको इकट्ठा करके आगे चले हैं। लेकिन ये वर्तमान सरकार उनको बर्बाद करने पर तुले हुए हैं। ये बहुजन समाज को मिटा देना चाहते हैं, तो बहुजन समाज को भी खड़ा होना पड़ेगा मजबूती के साथ और इन जाटों को भी खड़ा होना पड़ेगा। छत्तीस बरादरी इकट्ठी होकर के जब तक नहीं लड़ेंगी तो ये काबू में आने वाले नहीं। ये बहुत ही निकम्मी सरकार है, घटिया विचारों की सरकार है। तो ये इनकी बहुत घटिया राजनीति है, मतलब इतनी ओछी कि एक जाति वर्ग को हमने खत, उन्होंने ये कहा है कि हमने उनको उनको ख़त्म कर दिया, उनको ख़त्म करने के कगार पर पहुंचा दिया। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है खुशबू, हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। हमारे लिए सब जाति महत्वपूर्ण है, सभी धर्म महत्वपूर्ण है, सबको साथ लेकर चलेंगे। इनका एक ड्रामा है, सबका साथ सबका विकास, फालतू बात है, ये बकवास है बिल्कुल। इनका है सबका साथ, यानी साथ सभी धर्म और जातियों का ले लो और चुनिंदा जो इनके चाहते हैं उनका विकास करो, वही करते आ रहे हैं मुट्ठी भर लोग कॉर्पोरेट हो। आज देखिए इस देश को कौन चला रहा है, सरकार बनाता कोई और है, चलाता कोई और है। चलाने वाले मुट्ठी भर लोग हैं, वो कभी वोट डालने जाते भी नहीं हैं। सरकार बनाने में उनका कोई योगदान नहीं है, लेकिन सरकार वही चलाते हैं। ये बहुत दुखद है। तो हमें नफरत है इस इस किस्म की जो जाति और धर्म की राजनीति करते हैं। फौजी जनता पार्टी उसको कंडम करती है, सिरे से खारिज करती है और फौजी जनता पार्टी हर वर्ग और हर धर्म के लिए काम करेगी। और मैं सबको कहना चाहूँगा आपके माध्यम से, सभी धर्मों और सभी जाति के सभी लोगों को, सभी वर्गों को इकट्ठे होकर के फौजी जनता पार्टी के साथ लग जाना चाहिए। ये पार्टी सबकी है, किसी एक वर्ग की नहीं है, क्योंकि सैनिकों ने इसको बनाया है तो सैनिक सभी जाति का होता है। तो मैं उनसे अब आखिरी में आपके थ्रू अपील करूंगा, सब इकट्ठे होकर आएँ। और हमारा मकसद है देश को बचाना। वर्ग तभी बचेंगे जब देश बचेगा, अगर देश ही नहीं रहेगा तो कौन सी जाति और कौन सा वर्ग रहेगा। तो मेरा निवेदन सबसे यही है कि आप सब इकट्ठे हो जाएं, फौजी जनता पार्टी के साथ लगें और देश को बचा लें, देश के संविधान को बचा लें, जो आज ये ख़त्म करने वाले हैं। इनकी अगर चली और आगे तो ये संविधान को ख़त्म कर देंगे, अपनी मर्जी का संविधान बनाएंगे। तो संविधान और देश दोनों को बचाना है तो हमें सबको इकट्ठा होकर के फौजी जनता पार्टी के साथ खड़े होकर के, और तभी हम देश को बचा पाएंगे, तभी संविधान को बचा पाएंगे।
मलिक जी, आपका हमारे इस चैनल से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद खुशबू, जय हिंद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।